हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका Study hard में। दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज इतिहास के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। मध्यकालीन इतिहास और भारत के प्राचीन इतिहास से संबंधित ये प्रश्न होंगे। आधुनिक भारत के इतिहास से नहीं होंगे क्योंकि उसको मैं अलग सेपरेटली उसको मैं कवर कर रहा हूँ डिटेल में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। वीडियो को पूरा देखें और बाद में ज़रूर बताएँ कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। कुछ क्वेश्चन ईजी भी होंगे। ईजी क्वेश्चन वो होते हैं जिसको पता होता है आपको, ठीक है। हो सकता है वही क्वेश्चन किसी और के लिए डिफ़िकल्ट हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ईजी क्वेश्चन से ही। सबसे पुराना वेद कौन सा है दोस्तों? चार वेद है हमारा, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इसमें ऋग्वेद सबसे पुराना है, ठीक है, तब भी बहुत लोग गलत कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, <clears throat> कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया? दोस्तों कोणार्क मंदिर जो कि उड़ीसा में है, पुरी से 35 किलोमीटर दूर ये मंदिर सूर्य मंदिर है, ठीक है। तो उड़ीसा के जितने मंदिर भी हैं वो सब नागर शैली के मंदिर हैं। बाद में बताऊंगा नागर शैली, बेसर शैली और आपके द्रविड़ शैली क्या है। तो नागर शैली के मंदिर ये हो गया, एक आपका उड़ीसा में लिंगराज मंदिर हो गया, भुवनेश्वर में है जो पुरी का जगन्नाथ मंदिर, सब नागर शैली के मंदिर है। आठवीं से लेकर तेरहवीं शताब्दी के बीच में मंदिर बनवाया गया था, जिसको नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, महाराजा रणजीत सिंह के राज की राजधानी थी। महाराजा रणजीत सिंह जिन्होंने एक बड़ा एम्पायर, सिख एम्पायर जो है बनाया था पंजाब में, ओके। तो उनकी जो राजधानी थी वो लाहौर थी। इन्होंने चार प्रांतों में अपने राज को बांट रखा था, लाहौर, मुल्तान, कश्मीर और पेशावर। तो लाहौर इसकी राजधानी थी। सुकरचकिया मिसल से ये संबंधित थे, तेरह मिसलें थी उस समय सिखों की। Question number four, Angkor Wat Vishnu मंदिर कहाँ है? तो दोस्तों छठवीं शताब्दी के आसपास हिंदू धर्म का प्रचार कुछ बाहर के भी देशों में हुआ, इस स्पेशली <clears throat> जो पूर्वी देश है, तो उसमें एक देश का नाम था कंबोज, जिसको आज कंबोडिया के नाम से जाना जाता है। वहाँ पे अंकोर वाट विष्णु मंदिर था। उस समय के जो वहाँ के जो शासक थे वो शैव धर्म के मानने वाले थे, यानी कि शिव के उपासक थे। तो ये विष्णु मंदिर है, कई बार इससे प्रश्न आते हैं। एक तो ये कंबोडिया में है, ठीक है, दूसरा विष्णु, दूसरा विष्णु मंदिर है, और तीसरा जो मंदिर की दीवारें हैं उसमें रामायण और महाभारत की स्टोरीज लिखी हुई हैं। तो ये तीन चार प्रश्न इससे हमेशा आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, मीराबाई समकालीन थी, किसकी समकालीन थी? तुलसीदास की, गुरु नानक जी की, या चैतन्य महाप्रभु, या रामकृष्ण परमहंस। तो रामकृष्ण परमहंस तो बहुत बाद में आए हुए हैं, सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के आसपास, ठीक है। तुलसीदास जी इनसे थोड़ा सा पहले थे, क्योंकि मीराबाई का जो जन्म हुआ था वो चौदह सौ निन्यानवे से पंद्रह सौ छियालीस के बीच में रही हैं। तो इसके बीच में अगर देखा जाए तो चैतन्य महाप्रभु ज़्यादा उपयुक्त आंसर होगा, क्योंकि उसी के आसपास चैतन्य महाप्रभु भी एक्टिव थे।
Question number six, <coughs> sorry, Babur ने बाबरनामा में किस हिंदू राज का उल्लेख किया है? दोस्तों बाबर ने तुजुक बाबरी नामक जो है आत्मकथा लिखी है अपनी, इसको बाबरनामा के भी नाम से भी जाना जाता है। तो उन्होंने दो हिंदू राजा, राज्यों की उसमें जिक्र किया है, एक तो मेवाड़ का और दूसरा विजयनगर का। तो इसमें विजयनगर तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन मेवाड़ है, तो your answer will be Mewar. Question number सात, किस युद्ध के बाद भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई? तो तराइन का प्रथम युद्ध जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। तो दोस्तों मोहम्मद गोरी को हिंदुस्तान में जो है मुस्लिम जो राज की मुस्लिम शक्ति की जो है स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है। तो तराइन के प्रथम युद्ध में तो उनकी पराजय हुई थी, लेकिन जो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, उसमें मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी और भारत में मुस्लिम राज की स्थापना हुई थी। Your answer will be Tarain का द्वितीय युद्ध, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय में भ्रमण किया तथा वहाँ अध्ययन किया? तो नालंदा विश्वविद्यालय बहुत फेमस विश्वविद्यालय था, खासकर बौद्ध शिक्षा के लिए। तो चीनी यात्री ह्वेन सॉन्ग ने उस पर भ्रमण किया था, ठीक है, और वहाँ पे अध्ययन भी किया था, क्योंकि उन्होंने अपनी पुस्तक में इसका जिक्र किया है। और उस समय जब ह्वेन सॉन्ग ने वहाँ पढ़ाई की थी, करीब एक सौ अट्ठावन दिन वहाँ पे रहे थे वो, तो उस समय जो नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति थे वो थे आचार्य शीलभद्र। ये क्वेश्चन बहुत ही आता है प्रश्न में, ठीक है, कि उस समय कुलपति कौन थे? तो उस समय कुलपति थे विश्वविद्यालय के आचार्य शीलभद्र, जिनकी बहुत ज़्यादा बड़ाई करी है ह्वेन सॉन्ग ने। क्वेश्चन नंबर नौ, सिंधु घाटी का कौन सा स्थान भारत में है? हड़प्पा दोस्तों ये पाकिस्तान में, अभी मोहनजोदड़ो ये पाकिस्तान में, लोथल, जी हाँ लोथल इज राइट आंसर, क्योंकि ये गुजरात में है। क्वेश्चन नंबर, ये बंदरगाह भी था एक हड़प्पा का। क्वेश्चन नंबर दस, सम्राट अकबर ने किसको जरी कलम की उपाधि दी है? दोस्तों यहाँ पे जारी कमल नहीं होगा, टाइपिंग मिस्टेक है मेरी, जरी का कलम होगा, ठीक है, जरी कलम की। तो उनकी <clears throat> दरबार में मोहम्मद हुसैन कश्मीरी थे, जिनकी मतलब हैंड राइटिंग बहुत ही अच्छी थी, तो उनको अकबर ने जरी कलम की उपाधि दी थी। तो आपका आंसर होगा मोहम्मद हुसैन कश्मीरी। और एक और थे चित्रकार उनकी ए, कोर्ट में, जिनका नाम था अबू दुस्मद। अबू दुस्मद एक चित्रकार थे, ठीक है, इनको अकबर ने सीरी कलम की उपाधि दी थी। ये भी आपके प्रश्न आ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मुगल कालीन भारत में आय का प्रमुख स्रोत क्या था? दोस्तों जब भी कोई सेटल <coughs> जो आपका साम्राज्य हो जाता है, तो मुगल कालीन भारत में मुगल जो काफ़ी यहाँ पे सेटल हो गए थे, तो ज़्यादातर जो आय का मुख्य स्रोत होता है वो भू राजस्व होता है। अगर मराठों को छोड़ दे तो मराठों में काफ़ी लूट, काफ़ी एक शेयर था उनका, लेकिन मुगल काल में जो सबसे इम्पोर्टेंट आय का स्रोत था वो भू राजस्व ही था, ठीक है, भू राजस्व, ना कि जजिया कर, ना कि लूट और राजगत संपत्ति, भू राजस्व था, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बारह, दक्षिण में बहमनी राज का संस्थापक कौन था? दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक का नाम सुना होगा, उनके टाइम पे काफ़ी उन्होंने कुछ ऐसे कदम उठाए थे मोहम्मद बिन तुगलक ने, जिससे क्या हुआ कि दिल्ली सल्तनत में एक कमजोरी आ गई थी, ठीक है। तो जिसका फ़ायदा उठाया कुछ लोगों ने जो उनके कमांडर थे। तो ऐसे ही दक्षिण भारत के जो में कमांड थी इनको हसन गंगू, ठीक है, इनको अलाउद्दीन बहमन शाह के नाम से भी जाना जाता है, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह। तो अलाउद्दीन हसन बहमन शाह जिनको हसन गंगू के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने बहमनी राज की स्थापना की थी और एक इंडिपेंडेंट राज, मुस्लिम राज की स्थापना की थी दक्षिण भारत में, ठीक है। तो हसन गंगू, <clears throat> वैसे इनका जफ़र खान नाम था ओरिजिनल, लेकिन ऐसा जो एक पोएट है फरिश्ता, उन्होंने लिखा हुआ है कि एक ज्योतिष के यहाँ पे ये काम करते थे पहले, कुछ गंगाधर करके उनका नाम था, तो उसी वजह से कुछ उन्होंने अपना नाम भी हसन गंगू अपने आप को ये बोलते थे, ठीक है। तो हसन गंगू भी अगर आता है एग्जाम में तो आपको हसन गंगू टिक मार देना है बिना किसी सोच समझ के। क्वेश्चन नंबर तेरह, अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल किसके राज प्रबंध में सहायता करता था? तो दोस्तों शिवाजी के टाइम पे अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल टाइप मतलब आठ लोगों का एक सेक्रेटरी टाइप से काम करते थे, आठ लोग होते थे जिसमें सबसे टॉप मोस्ट सबसे ऊंचे पद पे प्रधानमंत्री का पद होता था जिसको बोलते थे पेशवा, ठीक है। तो अष्ट प्रधान, बाद में धीरे धीरे यही पेशवा आगे चल के जो राजा के ऊपर भी निकल जाता है, ठीक है। बालाजी विश्वनाथ और बालाजी बाजीराव के टाइम, बाजीराव प्रथम के टाइम पे पेशवा का पद मतलब राजा से भी ऊंचा हो जाता है। तो <coughs> पेशवा का पद, तो ये अष्ट प्रधान में ही एक पेशवा का पद भी हुआ करता था। तो अष्ट प्रधान जो है शिवाजी के मंत्रिमंडल थे। क्वेश्चन नंबर चौदह, अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? ठीक है, तो अमीर खुसरो जो है बहुत बड़ा योगदान है इनका, सूफी एक पोएट थे ये, ठीक है, कवि तूती हिंद के नाम से भी जाना जाता है इनको, उर्दू के संस्थापक भी माना जाते हैं, हिंदवी भाषा जिसके बाद में बन के हिंदी आई उसके भी संस्थापक इन्हीं को माना जाता है, कव्वाली के संस्थापक इन्हीं को माना जाता है, गजल के भी मतलब फाउंडर यही हैं, ठीक है। तो इन्होंने करीब छः शासकों का शासनकाल देखा था। तो इसमें अगर देखूं तो Alauddin Khilji is the right answer, Alauddin Khilji के टाइम पे ये थे। <coughs> क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन मध्यकालीन भारत के विधिवेत्ता थे? ठीक है, विधिवेत्ता मतलब कानून का खूब अच्छा ज्ञान हो। तो दोस्तों विज्ञानेश्वर मध्यकालीन भारत में विधिवेत्ता के नाम से जाने जाते हैं, विज्ञानेश्वर, ठीक है। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी, एक ग्रंथ था मिछात्रा मिताक्षरा करके, ठीक है, जो याज्ञवल्क्य के स्मृति पर एक टीका माना जाता है, ठीक है। तो विज्ञानेश्वर विधिवेत्ता थे मध्यकालीन भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस युद्ध में प्रथम बार तोपों का प्रयोग हुआ?
दोस्तों मतलब एक ही साइड से इस युद्ध में एक ही साइड से तोपों का प्रयोग हुआ था, दोनों साइड से नहीं हुआ था, ठीक है। तो <coughs> आपका जो पानीपत का प्रथम युद्ध है, जो बाबर, ये क्या नाम है, बाबर जब यहाँ पे आए थे, ठीक है, तो इन्होंने मुगल वंश की स्थापना की थी, तो 1526 में जो हुआ था ये युद्ध इब्राहिम और बाबर, सॉरी यार, इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच में, ठीक है, तो इसमें प्रथम बार बाबर की साइड से तोपों का प्रयोग हुआ था और यही मेन रीजन था कि वो युद्ध में जीत गए थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, टोपरा तथा मेरठ के दो अशोक स्तंभ दिल्ली कौन लाया था? तो <clears throat> Tughlaq शासक, तुगलक वंशी शासक फिरोज शाह तुगलक ने यह काम किया था, दिल्ली और दिल्ली लेके आए थे टोपरा और मेरठ के दो अशोक स्तंभ। बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है यह प्रश्न। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देख लेते हैं भाई। आलमगीरपुर, ये हड़प्पा संस्कृति के जो है कुछ स्थल हैं, तो आलमगीरपुर भाई उत्तर प्रदेश में है, बिल्कुल है, ठीक है। लोथल गुजरात में है आज, बिल्कुल है। रोपड़ पंजाब में है, बिल्कुल है। कालीबंगन, कालीबंगा के भी नाम जाना जाता है उसको, हरियाणा जी नहीं, कालीबंगा दोस्तों राजस्थान में है, तो आपका जो आंसर होगा वो सी होगा, ठीक है, कालीबंगा राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? शिलालेख जी नहीं, पक्की मिट्टी के मोहरों में अंकित लेख है, थोड़ा बहुत लेकिन इतना नहीं है क्योंकि वो लेख हम पढ़ नहीं पाए अभी तक। पुरातात्विक खुदाई जी हाँ, तो सबसे जो इम्पोर्टेंट जानकारी हमको मिलती है हड़प्पा संस्कृति से, वो में जो है पुरातात्विक खुदाई से मिलती है, तो आपका आंसर होगा सी, पुरातात्विक खुदाई। क्वेश्चन नंबर बीस, पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब का जन्म कब हुआ था? <clears throat> तो <coughs> पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में मोहम्मद साहब का जन्म मक्का में हुआ था, ठीक है। हिजरी संवत तिरपन वर्ष, हिजरी संवत तिरपन वर्ष पूर्व, ठीक है, तो मतलब पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था मोहम्मद साहब का जन्म। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पंजाब में अमृतसर नगर की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों जो सिखों के चौथे गुरु थे गुरु रामदास, ठीक है, तो इनके ऊपर जो तीसरे गुरु थे गुरु अमरदास, तो गुरु अमरदास ने एक जेठा नामक जैता करे जेठा करके एक बंदा था, ठीक है, उससे अपनी लड़की की शादी की थी, बाद में वही बंदा गुरु अमरदास बने थे, ठीक है, यानी कि जो पहले इनके गुरु थे गुरु अमर, गुरु अमरदास, सॉरी गुरु अमरदास, गुरु अमरदास के जो दामाद थे गुरु रामदास, ठीक है, ये सिखों के चौथे गुरु थे। इन्होंने एक कुछ ज़मीन लेके वहाँ पे एक नगर की स्थापना की थी जिसका नाम था रामदासपुर, ओके, बाद में यही रामदासपुर अमृतसर के नाम से विख्यात हुआ। क्वेश्चन नंबर <coughs> बाईस, गांधार कली कला शैली एक संश्लेषण है, मतलब एक मिक्सचर है किस चीज़ का? तो दोस्तों जो गांधार कला शैली है वो भारतीय था यूनानी कला शैली का मिक्सचर है, समझ गए। हुआ ये था कि जो करीब पचास ईसा पूर्व से लेकर पाँच हज़ार ईस्वी तक पश्चिमी उत्तर भारत में, मतलब कुषाण वंश आपने सुना होगा ना, उस टाइम पे ये मूर्तिकला विकसित हुई थी। तो जब वहाँ के लोगों ने यहाँ पे आए, आक्रमण किया, तो दोनों चीज़ें यहाँ पे मिल के एक प्रकार से शैली बनी, जिसको गांधार शैली के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस, सिंधु सभ्यता संबंधित है <coughs> प्रागैतिहासिक युग से। तो प्रागैतिहासिक युग किसे कहते हैं दोस्तों? प्रागैतिहासिक युग उसको बोलते हैं जिस काल में हमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, जिस काल के मतलब कोई भी लिखित साक्ष्य उपलब्ध ही नहीं है। तो आदि मानव के काल में जैसे देख लो तो वहाँ पे हमें कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, ठीक है। उसके बाद ऐतिहासिक काल क्या होता है दोस्तों? ऐतिहासिक काल वो होता है जिसके हमको लिखित साक्ष्य पता है और हम मतलब उनको पढ़ सकते हैं। तो अब आजकल के जो है कुछ नए इतिहासकार आए हुए हैं, उन्होंने एक और काल बनाया हुआ है जिसको बोलते हैं आद्य ऐतिहासिक काल, ठीक है। आद्य ऐतिहासिक काल उस काल को बोला जाता है जिसके लिखित साक्ष्य तो हैं लेकिन हम उनको अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। तो जो सिंधु घाटी की सभ्यता है उसमें लिखित साक्ष्य हैं, हमें उसकी लिपि मिली है लेकिन हम अभी तक उसको पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है। तो इसलिए आद्य ऐतिहासिक बोला जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मिलिंद पन्हो है। तो <coughs> दोस्तों मिलिंद पन्हो एक जो है पाली ग्रंथ है, इसमें जो है बौद्ध विद्वान नागसेन तथा यवन शासक मिनांडर जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित प्रश्न करते हैं नागसेन से, उसी के जो है पूरा उसमें संग्रह है, इसको मिलिंद पन्हो के नाम से जाना जाता है। तो एक तरह का ये इस ऑप्शन के हिसाब से देखोगे तो एक पाली ग्रंथ है जिसमें जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है। रज्जुक थे, क्या थे भैया रज्जुक? ठीक है, आपको ऑप्शन बोलता है चोल राज्य के व्यापारी या मौर्य शासन में अधिकारी या गुप्त साम्राज्य में सामंत वर्ग, शक सेना में सैनिक। तो इसका आंसर होगा दोस्तों वो मिलता है आपके जो अशोक का तृतीय शिलालेख अगर देखा जाए तो उसमें तीन पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं, युक्त, रज्जुक और प्रादेशिक। तो रज्जुक मतलब जिसे सेटलमेंट ऑफिसर आजकल होते हैं, बंदोबस्त अधिकारी, उसी प्रकार से उस टाइम पे अधिकारी हुआ करता था। तो आपका जो इस प्रकार से देखें तो आपका जो आंसर होगा वो होगा मौर्य शासन में अधिकारी, ठीक है, रज्जुक मौर्य शासन से संबंधित है अशोक के शिलालेख के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 26, भाग और बलि थे, ठीक है, राजस्व के स्रोत थे या धार्मिक अनुष्ठान थे, सैनिक विभाग थे या प्रशासकीय विभाग थे। तो दोस्तों जो भाग और बलि थे वो राजस्व के स्रोत थे, ठीक है, इनसे आय होती थी आपको <coughs> एक तरह से टैक्स टाइप के थे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीवक संप्रदाय जिसको जो है बौद्ध धर्म और जैन धर्म का बिल्कुल कट्टर माना जाता है, ठीक है, तो उसके जो संस्थापक थे वो थे Makkhali Gosal. Makkhali Gosal is the right answer. Question number अट्ठाईस, अभिलेख जिसमें प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत में भी था। तो आप देखो इसमें पश्चिम भारत का अभिलेख कौन है, ठीक है, पश्चिम भारत का अभिलेख रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख दोस्तों बहुत ही फेमस अभिलेख है, इससे बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान हमें मिलता है। तो इससे ये भी पता चलता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव जो है पश्चिम भारत में भी था। देखो अभिलेख क्या होते हैं कि जहाँ अभिलेख गढ़े होते हैं, ठीक है, उनकी एक्चुअल पोजीशन होती है, उसमें क्या लिखा होता है तो वो, और दूसरा उनके गढ़े होने का प्रमाण भी ये होता है कि किस राजा ने इसे गढ़वाया था, तो उससे ये पता चल जाता है कि कहाँ तक उसकी सीमा थी। इस तरह से जो है कुछ चीज़ें पता चलती हैं हमें। क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? तो दोस्तों बौद्ध धर्म के अगर ग्रंथों की बात करें तो तीन उसमें बहुत ही फेमस है, एक विनय पिटक, एक सुत्त पिटक और तीसरा अभिधम्म पिटक। तो विनय पिटक में संघ संबंधी नियम तथा दैनिक जीवन संबंधी आचार विचार ये सब चीज़ें उसमें दी गई हुई हैं, ठीक है, कि क्या करना है कुछ क्या नहीं करना है ये भी लिखा हुआ है। और सुत्त पिटक में बौद्ध धर्म के सिद्धांत तथा उपदेशों का संग्रह है और अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह मिलता है। तो इस प्रकार से देखो तो आपका क्वेश्चन क्या बोलता है, संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं, तो जो आपका आंसर होगा वो होगा विनय पिटक, ठीक है, Vinaya Pitaka is the right answer. Question number तीस, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? देख लेते हैं भैया, एलोरा की गुफाएं शकों ने बनाया था, बिल्कुल गलत भैया, शकों ने ज़्यादा तो कुछ किया नहीं यहाँ पे स्थापत्य कला में। मीनाक्षी मंदिर पल्लव <coughs> जी नहीं, क्योंकि मीनाक्षी मंदिर तो पांड्य शासकों ने बनवाया था, एलोरा की गुफाएं तो राष्ट्रकूट शासकों ने बनवाई थी। खजुराहो मंदिर चंदेल, जी हाँ ये सही प्रतीत होता है, खजुराहो मंदिर चंदेलों ने बनवाया था। महाबलीपुरम के मंदिर ये पल्लव शासकों ने, महाबलव के सॉरी महाबलीपुरम के मंदिर ये पल्लव शासकों ने <coughs> बनवाए थे। तो इस हिसाब से ये भी सही है। <laughs> ये मुझे लगता है मैंने ऑप्शन में कुछ गलती कर दी है मेरे हिसाब से। अभी इसमें अगर देखो तो ये दोनों सही हो रहे हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, नॉलेज देना था मुझे आप लोगों को, तो हिसाब से कोई दोनों ऑप्शन सही है, क्योंकि महाबल महाबलीपुरम के मंदिर भी पल्लव शासकों ने बनवाए थे, ये बिल्कुल सही है। तो ये थे हमारे क्वेश्चन तीस, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो ऐसे ही आते रहेंगे, आपको बहुत ढेर सारा ज्ञान मिलेगा यहाँ पे। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें। Thanks for watching, share करो दोस्तों को अपने। Bye bye.